शस्त्रागार में सीमेंट कंक्रीट की नालियों और सीमेंट सड़कों का निर्माण जोरों पर है। वार्ड नंबर एक में ड्रेनेज का भी निर्माण कराया गया, लेकिन इस स्थान पर किए गए निर्माण कार्य में नागु सेविका उसी वार्ड की है। गीता भुवनेश्वर सेलोकर ने आपत्ति दर्ज कराते हुए मांग की है कि संबंधित ठेकेदार को काम का भुगतान नहीं करना चाहिए। यह मुख्य अधिकारी माधुरी सलामे को दिए गए बयान और जिला कलेक्टर को दिए बयान के जरिए भी किया गया है।
जानकारी के अनुसार शस्त्रागार नगर परिषद के वार्ड नंबर एक में कुछ नालों का निर्माण कराया गया था। उनमें से किसी के भी बहुत घटिया किस्म के होने का संदेह नहीं है। गीता भुवनेश्वर सिलोकर द्वारा की गई है। पहली दिनेश दहीकर के घर से लेकर संभाजी बम्बोले के घर तक नालियों के निर्माण में कहीं कहीं जल निकासी की व्यवस्था नहीं होने से पानी की बचत होती है, इसलिए रुके हुए पानी ने संबंधित नालों में पोखर बना लिया है। हालांकि इस कार्य के लिए स्वीकृत राशि चौदह लाख इकतीस हजार सड़सठ रुपए है, लेकिन इसका निर्माण ठीक से नहीं किया गया है। दूसरा, उसी वार्ड में घनश्याम दहीकर के घर से दिनेश सोनकुसारे के घर तक सीमेंट कंक्रीट का नाला बनाया गया था। इस ठेकेदार ने आर्मरी के एक ठेकेदार को अपना काम आउटसोर्स किया है। हालांकि इस निर्माण के लिए स्वीकृत राशि उनतीस लाख पैंसठ हजार दो सौ अठारह रुपए है, लेकिन यह पता नहीं है कि नाले का पानी किस तरफ से बहता है, क्योंकि पानी से निकलने का कोई रास्ता नहीं है, इसलिए नाले में पानी रहता है। साथ ही दोनों तरफ मुहानसे फेंक कर इसे समतल करना जरूरी है, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। ऐसे में क्षेत्रवासियों को इस पर कब्जा करने के लिए काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तीसरा, फिर एक और मेशराम से गजपुर तक, नानाजी चौधरी से टिचकुले से बरसगड़े तक सीमेंट कंक्रीट के नालों का निर्माण किया गया। इस निर्माण के लिए स्वीकृत राशि चौवन लाख बत्तीस हजार चवालीस रुपए है। इस ठेकेदार ने आर्मरी के एक ठेकेदार को अपना काम आउटसोर्स किया है। यदि आप स्वयं जाकर इस कार्य का निरीक्षण करें तो इस नाले का ढलान सही नहीं है और कक्ष व्यवस्थित नहीं है, इसलिए नाली का पानी कुछ जगहों पर बिना ठीक से निकले चैम्बर में ही रह जाता है। गीता भुवनेश्वर सेलोकर ने अपने बयान में इन ठेकेदारों के काम पर आपत्ति जताई है। कार्य के प्रति बहुत अच्छी है और मैंने व्यक्तिगत रूप से इसका निरीक्षण किया था और नगर परिषद शस्त्रागार के मुख्य अभियंता को अपने मोबाइल से कार्य की प्रति और गुणवत्ता की जांच करने और पूछताछ करने के लिए सूचित किया था। नगर सेवक सेलुकर ने भी बयान में मांग की है कि इस कार्य के अफसर की व्यक्तिगत रूप से पूछताछ कर संबंधित ठेकेदार को भुगतान न किया जाए। माननीय के माध्यम से कलेक्टर को भी बयान जारी कर दिया गया है। इस विषय के बारे में और अधिक पूछने और सच्चाई जानने के लिए माननीय मुख्यमंत्री माधुरी सलामे से उनके मोबाइल पर संपर्क किया गया, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। चामोर्शी से BCN NEWS के लिए हरेंद्र मडावी की रिपोर्ट।